Hello everyone, welcome back to our channel only veg Rasoi. I hope you all are well. तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नई recipe लेकर आई हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं मधुबन वड़ा की recipe, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आपने अभी तक ये recipe ट्राई नहीं की है ना, तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई ओकेशन है, कोई फंक्शन है, तो आप ये बना सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब recipe है। तो चलिए आज की इस मज़ेदार recipe को शुरू करते हैं और देखते हैं कि मधुबन वड़ा बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। मधुबन वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे 50 ग्राम के लगभग में मूंग दाल ली हुई है और इसके अलावा मैंने यहाँ पे उड़द की दाल ली हुई है। ये मैंने 2 से 3 बड़े चम्मच लिए हुए हैं। तो हमें इन्हें सबसे पहले भिगोना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक बर्तन ले रही हूँ जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ ये मूंग की दाल और दूसरे में ये उड़द की दाल। आप चाहें तो दोनों को एक में ही भिगो सकते हैं। और बस अब दोनों में हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। इतना पानी आप ऐड कर दें कि वो अच्छे से उसमें डूब जाए। तो बस अब हम इसे आराम से 3 से 4 घंटे के लिए भिगोने के लिए रख देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ना इसे लगभग 3 से 4 घंटे के लिए अच्छे से पानी भिगो लिया और उसके बाद मैंने इसे सारा पानी हटा के इसे धो कर अच्छे से साफ भी कर लिया है। तो अब हमें इसका पेस्ट बना करके रेडी करना है। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पे जार लिया हुआ है जिसमें मैंने ऐड कर दिया उड़द की दाल और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ ये मूंग की दाल। और बस इसके बाद हम इसमें ज़रा सा पानी ऐड करेंगे और अब हमें इसका पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से ना हमारा ये जो पेस्ट है वो बन करके रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे एक बोल में निकाल लेते हैं। अगर आपका ज़्यादा दाल है तो आप उसे 2 से 3 बैचेस में आराम से ग्राइंड कर लें। तो बस अब सारा मिश्रण बोल में डाल देने के बाद हमें इसे अच्छे से ना फेंटना है। तो इस काम के लिए आप किसी चम्मच का या फिर अपने हाथ का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड। और बस इसे ना लगातार चलाते हुए हमें अच्छे से फेंटना है। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें, आप इसे अच्छे से फेंटें, क्योंकि आप इसे जितना अच्छा फेंटेंगे उतना ही अच्छा हमारा जो वड़ा है वो सॉफ्ट बन के रेडी होगा। तो बस फ्रेंड्स, अब इसे लगातार चलाते हुए ना अच्छे से फेंट ले। थोड़ा सा ये मेहनत वाला काम है, हालांकि अगर आप इस स्टेप को अच्छे से फॉलो करते हैं तो आपका जो वड़ा बनेगा सुपर सॉफ्ट बनेगा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ना मैंने इसे फेंट के रेडी कर लिया है और ये बहुत ही अच्छा रेडी हो चुका है फेंट के। पहले से ना इसका जो रंग है वो काफ़ी लाइट हो चुका है, इसके अलावा क्वांटिटी में भी थोड़ा बढ़ गया है। इसके अलावा मैं आपको एक और तरीका बता रही हूँ। आप एक कटोरी में पानी लें और उसमें जब आप ये मिश्रण डालेंगे ना तो कुछ इस तरीके से पानी के ऊपर आ जाएगा, यानी कि ये बिल्कुल ना परफेक्ट है। तो इससे ज़्यादा हमें नहीं फेंटना है। इस टाइम पे मैं इसमें ज़रा सा ना नमक ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, नमक मैंने इसमें ज़्यादा ऐड नहीं किया है, बिल्कुल कम ऐड किया है। और बस अब हमें केवल इसे मिलाना है क्योंकि हमने इसे पहले ही अच्छे से फेंट के रेडी कर लिया है। इधर ना नेक्स्ट मैंने एक छन्नी में दही को छान के रख दिया था पहले ही।
ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो बिल्कुल निकल जाए। फ्रेंड, ये जो मधुबन वड़ा होता है ना, इसमें जिस दही का इस्तेमाल किया जाता है वो दही बिल्कुल हमें क्रीमी चाहिए होता है, तो इसीलिए हमने इसे सारा पानी ना निकाल के अलग कर लिया है और ये सारा जो हमारे पास थिक दही है वो बिल्कुल रेडी है। तो बस अब ना हमें इसे अच्छे से फेंटना है फ्रेंड। जैसा कि मैंने कहा कि इसके लिए हमें चाहिए क्रीमी दही, तो हमें इसे बिल्कुल अच्छे से फेंटना है तब तक जब तक यही ना बिल्कुल अच्छे से स्मूथ टेक्सचर में ना आ जाए। तो बस इसे लगातार चलाते रहे फ्रेंड, ये ज़रा सा मेहनत वाला काम है तो इस काम को बिल्कुल अच्छे से करें। तो बस इसे लगातार चलाते हुए ना हमें इसे फेंटना है। इस टाइम पे ना मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये मलाई। तो ये मलाई दूध के ऊपर जो आती है ना वो वाली मलाई मैंने इसमें ऐड किया है। आप चाहें ना तो इसके बजाय मार्केट में फ्रेश क्रीम अवेलेबल होता है तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इस मलाई से डालने क्या होगा ना कि हमारा जो दही है वो और भी ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर का बनेगा। इसी टाइम पे मैं इसमें ज़रा सा मिल्क ऐड कर दे रही हूँ और इसे वापस से ना अच्छे से मिला देंगे और इसे बिल्कुल अच्छे से स्मूथ टेक्सचर आने तक ना अच्छे से मिला करके हमें इसे फेंट लेना है। तो फ्रेंड्स, मैंने ना दही को बिल्कुल अच्छे से लगातार चलाते हुए ना इसे फेंट लिया है और अब जो दही है ना बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल परफेक्ट क्रीमी टेक्सचर में। तो दही बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है, तो हम इसे साइड कर देते हैं। और इधर नेक्स्ट मैंने कढ़ाई लिया हुआ है, अब हम बनाएंगे मसाला जो हम मधुबन वड़ा के ऊपर डालेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे धनिया लिया है, ये गोटा धनिया है 1 चम्मच। इसके अलावा 2 चम्मच मैंने इसमें जीरा ऐड किया है, थोड़ा सा मैंने इसमें लौंग ऐड कर दिया है, 8 से 9 है। इसके अलावा अजवाइन ऐड कर रही हूँ। और बस अब हमें इसे अच्छे से ना भून लेना है ताकि अच्छे से ये भून के रेडी हो जाए। जब तक लो टू मीडियम फ्लेम पे ये काम करें, लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से ना भून ले, अच्छे से जब तक इसमें खुशबू आनी शुरू ना हो जाए। फ्रेंड, जब आप इस तरीके से ना, जैसे जब आप दही बड़ा बना रहे हैं और उसी वक्त जब आप ये मसाला रेडी करके उसमें डालेंगे ना तो इससे इसका टेस्ट ना और भी ज़्यादा अच्छा आता है। हालांकि अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप ये मसाला रेडी करके रख सकते हैं और जब भी आप जल्दी जल्दी बना रहे हैं तो आप उसमें ऊपर से इसमें डाल सकते हैं। तो फ्रेंड, मसाले जो है ना वो लगभग लगभग भून चुके हैं। तो इसी टाइम पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है ये लाल मिर्च और बस अब हमें इसे भी साथ में ना अच्छे से भून लेना ताकि ये भून जाए। और जब ये भून जाएगा उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल के ज़रा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद ना हम इसका पाउडर बना के रेडी कर लेंगे, इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो बस मैंने उसे साइड कर दिया है और इधर नेक्स्ट ना मैंने कढ़ाई लिया जिसमें मैंने ऐड किया घी और इसके बाद मैं इसमें ऐड करी हूँ ये ड्राई फ्रूट। तो मैंने यहाँ पे छुआरे लिए हैं, किशमिश है, काजू है और बादाम है। इन सभी को मैंने बिल्कुल चॉप नहीं किया है, ये इसी तरीके से बड़े पीसेस में रहेंगे तभी इनका असली मज़ा आएगा फ्रेंड। और ये मधुबन वड़ा में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आपके पास उस वक्त जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो ना आप उसमें ज़रूर ऐड करें। और बस हमें ना इसमें घी में अच्छे से रोस्ट कर लेना है, अच्छे से भून लेना है ताकि ये अच्छे से इसमें गोल्डन सी कोटिंग ना आ जाए।
तो कुछ इस तरीके से ना इसमें अच्छे से गोल्डन कोटिंग आ चुकी है, तो बस हम इसे भी निकाल के साइड कर लेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में ऑयल डाल के गर्म होने के लिए रख दिया था, क्योंकि अब हम अपने वड़ा को फ्राई करने वाले हैं। तो हम इसे चेक करेंगे। तो मैंने यहाँ पे बैटर लिया, ज़रा सा ऐड किया, ये देखिए ऊपर आ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। हमें इसके लिए इतना ही गर्म तेल चाहिए। तो बस ये बिल्कुल रेडी है। अब हमें इसमें ऐड करना है अपना बैटर। तो मैंने ये हाथों में ज़रा सा पानी लगा लिया और अब हम जो हमारा मिश्रण है ना उससे हम ज़रा सा हिस्सा लेंगे। फ्रेंड इसमें ना हमें थोड़ी बड़े वड़े की ज़रूरत है, इसीलिए मैं थोड़ा बड़ा बड़ा ही ले रही हूँ। वैसे आप अपनी पसंद के अनुसार उसमें डालें। और बस ज़रा ज़रा सा मिश्रण डालते हुए ना आपकी कढ़ाई में जितना स्पेस है आप एक बार में उतना ही ऐड करें, बहुत ही ज़्यादा फिल ना कर दें। तो बस मेरी कढ़ाई में जितना स्पेस है मैंने उसमें उतना ऐड कर दिया है। तो बस तुरंत इसमें कलछी बिल्कुल ना लगाए फ्रेंड, इसे हल्का सा ना सिकने दें, हल्का सा पकने दें। उसके बाद हम इसे ना हिलाते हुए चारों तरफ से अच्छे से जब तक ये गोल्डन ना हो जाए, अच्छे से फ्राई ना हो जाए, तब तक के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो बस जब ये नीचे की तरफ से हल्का सा सिकने लगे उसके बाद आप इसे कुछ इस तरीके से हिलाएं और अच्छे से ना चारों तरफ से जब तक ये अच्छे से गोल्डन ना हो जाए तब तक के लिए हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो बस हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे ये जो वड़ा है ना बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अच्छा सा बिल्कुल गोल्डन साइज में रंग आ गया है, यानी कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो फटाफट से हम इसे निकाल करके ना साइड कर लेते हैं। इधर नेक्स्ट ना मैंने एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। ज़रा सा मैंने इसमें नमक ऐड किया है और इसके अलावा हमने इसमें ज़रा सा हींग ऐड कर दिया। और बस इसके बाद हम इसमें डाल देंगे वड़ा, जो हमने फ्राई की थी ना वड़ा, वो हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद हमें इसमें पानी में डाल के वड़े को 10 मिनट के लिए रखना है। उसके बाद हम इसे पानी से अलग कर देंगे। इससे क्या होता है, हमारे जो वड़ा होते हैं ना वो बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होते। तो अगर आपकी ये प्रॉब्लम होती है कि आपके वड़े फ्राई करने के बाद सख्त हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, तो आप ये तरीका बिल्कुल अपनाएं। तो बस अब हम इसे 10 मिनट के लिए रहने देंगे, उसके बाद हम इसे पानी से निकाल के अलग कर लेंगे। फ्रेंड इधर ना मैंने कुछ और चीज़ें ली हुई हैं, तो मैंने यहाँ पे सेव भुजिया, इसके अलावा मैंने यहाँ पे अनार के दाने और मैंने जो भुना था ना मसाला उसे मैंने ग्राइंड करके रेडी कर लिया। इसके अलावा नमक और काला नमक। इसके अलावा मैंने यहाँ पे दही लिया हुआ है, जो दही को मैंने फेंटा था ना बिल्कुल वही दही है ये। और बस इस टाइम पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये शुगर। तो ये ना नॉर्मल घर पे चीनी थी उसे मैंने ग्राइंड कर लिया। अगर आपके पास आइसिंग शुगर अवेलेबल है आप वो ऐड कर सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें ऐड कर दें, ज़्यादा कम। अब बस अब हमें इसे अच्छे से मिला लेना है क्योंकि दही को हमने अच्छे से फेंट लिया है, तो बस इसे बस हल्का सा मिलाएंगे ताकि शुगर इसमें अच्छे से ना मिक्स होकर रेडी हो जाए। तो फ्रेंड्स इधर ना वड़ा को भी पानी में रखे हुए 10 मिनट पूरे हो चुके हैं और अभी बिल्कुल अच्छे से ना पानी फूल चुका है। तो बस अब हम फटाफट से ना इसे निकाल लेते हैं। तो अब हम अपने मधुबन वड़ा को रेडी करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी लिए हुए हैं और इसमें मैं क्या करूँगी, जो हमारा वड़ा है ना उसे पानी से निकाल के और जितना भी पानी है ना हाथों से हल्का सा दबाते जाए, सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल के इसे कटोरी में निकाल ले। फ्रेंड अगर आप अभी सारे वड़ा नहीं सर्व कर रहे ना, फिर भी आप सभी को अभी पानी से अलग कर ले। अब आप उसे कितनी भी देर के रखें ना वो हार्ड नहीं होगा। तो बस अब हमें ना अपना रेडी करना है मधुबन वड़ा। तो इसके लिए मैंने जो वड़े निकाले पानी से उसे हमें ना हल्का सा तोड़ लेना है, बिल्कुल हमें इसे मैश नहीं करना है, बस हल्का सा ना कुछ इस तरीके से तोड़ लेना है। तो बस वड़ा को कुछ इस तरीके से तोड़ लेने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे दही। हमारी जो गाढ़ी रही थी वो दही हम इसमें डाल देंगे। दोनों में ना बिल्कुल अच्छे से दही को हम इसमें डालेंगे और बस दही को इसमें बिल्कुल अच्छे से डाल देने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वो मसाला जो हमने भुना हुआ उसे ग्राइंड करके रेडी किया था मसाला, वो मसाला हम इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बिल्कुल ज़रा सा नमक। उसके बाद नमक ऐड कर देने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड। तो दोनों मैंने ज़रा ज़रा सा ऐड कर दिया। इसके बाद मैंने इसमें ऐड कर दिया है, वापस से मैं इसके ऊपर दही ऐड कर रही हूँ। तो दही दोनों में हम वापस से थोड़ा थोड़ा ऐड कर देंगे और दही डाल देने के बाद वापस से इसके ऊपर हम वही हमारा जो मसाला है वो हम इसमें डालेंगे। इसके अलावा थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा काला नमक भी ऐड कर देंगे दोनों में। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारे पास जो सेव भुजिया है वो इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड, तो आप ज़रूर ऐड करें। उस वक्त आपके पास जो भी नमकीन अवेलेबल हो ना वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप सेव भुजिया ही ऐड करें। इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, हमने जो ड्राई फ्रूट्स लिए थे ना जिन्हें हमने घी में रोस्ट किया था उसे हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए फ्रेंड, दिखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसके अलावा टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा लगता है इसमें। इसके अलावा मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ ये अनार के दाने। और बस फाइनली हमारी ये जो मधुबन वड़ा ना बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड अगर आपने इससे पहले ये रेसिपी कभी भी ट्राई नहीं की है ना तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए, क्योंकि मुझे पूरा विश्वास है आपको बहुत पसंद आएगा। नॉर्मल जो दही वड़ा बनाते हैं ना उससे इसे बनाने का प्रोसेस ज़्यादा अलग नहीं है, हालांकि इसका टेस्ट जो है ना वो अलग लगता है उससे। तो बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान रेसिपी है। आप इस रेसिपी को कब ट्राई करने वाले हैं मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली ऐसी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो मिलती हूँ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ किसी यमी किसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much for watching this video, stay connected and stay happy.